होम्योपैथिक दवा लेने के आधा से 1 घंटा पहले और भोजन के आधा से 1 घंटा बाद तक कुछ भी नहीं खाना पीना चाहिए। दवा लेते समय मुंह बिल्कुल साफ होना चाहिए। homeopathy की या कोई दूसरी यानी एक दवा से दूसरी दवा लेने के बीच 1 घंटे का फासला रखना चाहिए। अर्क यानी तरल, जिसे टिंचर या लिक्विड कहते हैं, उस रूप में दवा लेनी हो तो 5 से 10 बूंद साधारण पानी में डालकर पीना चाहिए। गोलियां यानी ग्लोब्यूल्स लेनी हो तो उम्र के अनुसार 5 से 6 गोली से लेकर 10 से 12 गोली तक एक खुराक में मुंह में डालकर चूसना चाहिए। नवजात शिशु से 5 वर्ष के बच्चों को 3 शक्ति यानी 3 पोटेंसी की खुराक दिन में 2 या 3 बार देनी चाहिए। 5 वर्ष से 12 वर्ष के बच्चों को 6 पोटेंसी की खुराक दिन में 2 या 3 बार देनी चाहिए और बड़ों को 30 शक्ति की यानी 30 पोटेंसी की खुराक दिन में 2 या 3 बार लेनी चाहिए। पुराने रोगों को ठीक करने के लिए और वृद्ध लोगों को 200 शक्ति की एक खुराक दिन में एक बार रोग की अवस्था के अनुसार दी जानी चाहिए। दवा लेते समय पेट खाली होना चाहिए। 3 या 30 शक्ति की खुराक दिन में 2 या 3 बार लेनी चाहिए। 200 शक्ति की खुराक सप्ताह में एक बार और 1 M यानी 1000 शक्ति की दवा महीने में एक बार लेनी चाहिए और उस दिन कोई दूसरी दवा नहीं लेनी चाहिए। होम्योपैथिक चिकित्सा के दौरान खुशबू वाले पदार्थों और कॉफी का सेवन नहीं करना चाहिए। यदि प्रसव यानी डिलीवरी के बाद पेट बढ़ गया हो, पेट के निचले भाग में बोझ सा मालूम देता हो, डॉक्टर ने गर्भाशय भ्रंश यानी प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस बताया हो और श्वेत प्रदर की शिकायत बनी रहती हो तो ये उपचार करना चाहिए। फ्रैक्सिनस अमेरिकाना मूल अर्क यानी मदर टिंचर की 10 से 15 बूंद आधा कप पानी में डालकर दिन में 3 बार पिए, लाभ होने तक लेते रहें।